आ गया भाई, आ गया, लो भाई साहब आईपीएल आ गया। बहुत दिनों से आपको इंतजार था, इंतजार था मुझे भी, क्योंकि मैंने बहुत तैयारियां करी हैं, बहुत मेहनत करी है इस आईपीएल पूरे मतलब सीजन के लिए, ताकि मैं आप लोग को बेस्ट कंटेंट दे सकूं, बेस्ट क्वालिटी दे सकूं और best team, best prediction, best tips सब कुछ दे सकूं बिल्कुल फ्री। कसम खाओ, कसम खाओ पहले, लेकिन अभी आज पहला दिन है आईपीएल का, पहली वीडियो मेरी आईपीएल की, कसम खाओ कि पूरा आईपीएल आप मेरी वीडियो देखोगे ध्यान से, हर प्लेयर के बारे में, हर टीम के बारे में, हर चीज़, हर वीडियो को सीरियसली लोगे, ध्यान से सुनोगे। अगर आपको अच्छा रिजल्ट चाहिए, अगर आपको कमाना है इस आईपीएल में, तो भाई साहब टाइम देना पड़ेगा आपको, पूरी पूरी वीडियोस को देखना पड़ेगा। और काफ़ी सारी मतलब चीज़ों को आपने देखा होगा सोशल मीडिया पे मैं कुछ ना कुछ पोस्ट कर रहा हूँ, कुछ बड़ा कर रहा हूँ, कुछ नया कर रहा हूँ, कुछ तगड़ा कर रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ वो अभी मैं नहीं बताऊंगा, मगर इतना बताता हूँ भाई कि जब वो चीज़ तुम देखोगे ना, अच्छे अच्छों का लंड खड़ा हो जाएगा। इतनी ताबड़तोड़ चीज़ है, समझ रहे हो, कान फट के चार हो जाएगी। बहुत ज़बरदस्त चीज़ आने वाली है, वो आपको देखने को मिलेगा 22 तारीख को शाम को, आपको पता चल जाएगा क्या वो चीज़ है, बवाल चीज़, ठीक है। फिलहाल अभी ये जो हमारी वीडियो है ये आईपीएल के पहले मैच की वीडियो है, जहां पर हम आपको बहुत सारा ज्ञान देने वाले हैं आज के मैच का, और पूरा ज्ञान सुन के देख के आप मस्त आपकी टीम बनेगी, चाहे वो स्मॉल लीग की हो चाहे वो ग्रैंड लीग की हो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अभी से सब लोग एक बार लाइक कर दो वीडियो को, एक कमेंट कर दो, सबका एक लाइक एक कमेंट तो मुझे आईपीएल की पहली वीडियो में चाहिए। एम कर रहा हूं कि 1 लाख लाइक आएंगे और कम से कम 50 से 60 हजार कमेंट आएंगे। देखते हैं टारगेट पूरा होता है पहली वीडियो में या नहीं। तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करो सभी भाइयों, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि पूरे आईपीएल में आप लोग को सुबह से लेकर शाम तक परेशान करने वाला हूँ, आपकी जेबें भरने वाला हूँ, ठीक है। और एडवांस में मैं अभी से आप लोग को एक चीज़ हटाओ, वो मैं इंस्टाग्राम पे दूंगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते फिर आज के वीडियो। एडिटर साहब कैसा फील कर रहे हो? बहुत मेहनत लगेगी तुम्हारी भी। एक काम करो, इंट्रो लगाओ, स्वागत करो हमारा। Hello दोस्तों, welcome back to another video की तरफ। बढ़िया होगा, स्वागत है आपके एक और नई फ्रेश वीडियो में। इस वीडियो में तो बात करने वाले हैं आज होने वाला आईपीएल का पहला मैच, जो कि होगा चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच में। हम बात करेंगे इस वीडियो में क्या टीम न्यूज है दोनों टीम्स की, क्या playing 11 है, पिच और ग्राउंड की क्या रिपोर्ट है, फैंटेसी की क्या टिप्स हैं, क्या बड़े बड़े प्लेयर मैचअप्स हैं, कौन से रिकॉर्ड हैं। मतलब मैं आपको रिकॉर्ड सारे बता के आपका टाइम नहीं वेस्ट करूंगा, कंफ्यूज नहीं करूंगा। जो काम के रिकॉर्ड हैं, काम के जो स्टैट्स हैं, वो मैं आपके सामने लाके आसान तरीके से रख दूंगा। मैच के मेरे क्या प्रेडिक्शंस है और क्या मेरी Fantasy Team है पहले मैच की, वो सभी चीज़ें हम आपको दे देंगे इस वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से देखें, शुरू से एंड तक देखें, और कुछ भी पॉइंट मिस ना करें, हर एक पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सबसे पहले लेकिन हाँ, एक इंपॉर्टेंट चीज बताता हूँ भाई, जिन भाइयों ने भी मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, सभी लोग जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो अभी के अभी। 12,20,000 से ज़्यादा लोग जुड़े हैं टेलीग्राम पर। ये वो हमारा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो। ब्लू टिक लगा है, वेरीफाइड चैनल है, ठीक है, ब्लू टिक लगा है, वेरीफाइड चैनल है, आप जाके ज्वाइन करो। इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दे दिया है, लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन करो, वरना टेलीग्राम पर सर्च करो अनुराग एक्स क्रिकेट, आपको हमारा चैनल दिख जाएगा। असली चैनल ज्वाइन करना, फेक मत ज्वाइन करना, ठीक है, ओके। और बाकी गिव अवे भरपूर है इस वीडियो में। मैं आपसे 3 सवाल पूछूंगा इस वीडियो में, उन तीनों सवालों के आपको सही जवाब देने। अगर आपने सही जवाब दे दिया, आपका तुक्का सही बैठ गया, तो हर एक बंदा जीतेगा 10,000 रुपये और मैक्सिमम 10 विनर होंगे इस वीडियो में। तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करना जरूरी है, मतलब लाइक करना वीडियो को जरूरी है, चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है, वो कर दो। और कमेंट में जवाब देके तुक्का जरूर मारना, एक तुक्का बैठा 10,000 अंदर, ठीक है। और ये इस वीडियो के जो विनर होंगे आपको कल की वीडियो में देखने को मिल जाएंगे। तो ये जी, और एक और गिव अवे है आपको वीडियो में, मैं आपको मतलब एक प्राइवेट कॉन्टेस्ट का कोड बताऊंगा, कहीं पर भी बता सकता हूं, तो ध्यान से देखना। मैं एक प्राइवेट कॉन्टेस्ट का कोड दूंगा, वो कोड यूज करके आप 1 लाख रुपए का कॉन्टेस्ट फ्री में खेल सकते हो विजन 11 पे, ठीक है। तो कुछ लोग सोचेंगे भाई विजन 11 क्या है? भाई विजन 11 इंडिया का सबसे best super fantastic fabulous amazing fantasy cricket app है, जहां पर आपको देने होते हैं सबसे कम कमीशन, आपको देना होता है, सबसे कम एंट्री फीस वहां पर होती है, प्रॉफिट वहां पर ज़्यादा होता है, जीएसटी भी आपका कंपनी उठा लेगी, तो आपको टैक्स देने की भी जरूरत नहीं है। तो प्लीज़ जाओ सभी लोग विजन 11 के ऐप को डाउनलोड करो, लिंक मैंने आपको विजन 11 का दे दिया डिस्क्रिप्शन में, कमेंट बॉक्स में। मेरा Refer Code use करो अनुराग, ताकि आपको welcome bonus मिले। और एक बहुत बड़ा ऑफर विजन 11 पे आने वाला है 2-3 दिनों में, उसके लिए रेडी रहना, ब्लास्ट होने वाला है, ठीक है। और यहाँ पर आपको 3 करोड़ रुपए की मेगा लीग मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर खेलो, यहाँ पर मेगा लीग जितना आसान है, स्मॉल लीग में आपका प्रॉफिट ज़्यादा होता है। तो जाके विजन 11 आपको डाउनलोड कर लो किसी भी हाल में, ठीक है। स्टार्ट करते हुए भाई, स्टार्ट करते हैं, क्या करते हैं, टीम न्यूज़ से स्टार्ट करते हैं। पहले हम बात करेंगे चेन्नई सुपर किंग्स की टीम न्यूज़ की। इंजरी की अगर हम अपडेट दें तो डेवॉन कॉनवे की उंगली में इंजरी है, पता नहीं कहाँ उंगली कर रहा था, और तो वो भाई साहब मतलब मई तक तो वो नहीं खेल पाएगा। बाकी पाथराना को भी हैमस्ट्रिंग इंजरी है, तो वो भी शुरुआत के कुछ मैचेस पाथराना मिस करेगा। तो ये इंजरी का अपडेट है। बाकी डेब्यू रचिन रविंद्र डेब्यू करेगा आईपीएल का डेब्यू इस मैच में आपको करता हुआ दिख सकता है, बहुत ज़्यादा चांस है, ठीक है। बात करें हम आरसीबी की, तो आरसीबी की टीम में भाई सभी प्लेयर फिट हैं और सभी अवेलेबल हैं, तो आरसीबी की टीम मतलब अपनी बेस्ट प्लेइंग 11 के साथ आएगी। चलो एक बार देख लेते हैं प्रोबेबल 12। हाँ प्रोबेबल 12, 11 नहीं, क्योंकि मैं इंपैक्ट प्लेयर के साथ आपको प्लेइंग 11 बताने वाला हूँ दोनों टीम्स की। सबसे पहले भाई हम बात करेंगे चेन्नई सुपर किंग्स की, क्या प्लेइंग 11 होगी। ऋतुराज गायकवाड़ और रचिन रविंद्र आपको ओपन करते हुए दिखेंगे, फिर आएंगे अजिंक्य रहाणे 3 पे, 4 पे डैरल मिचेल होंगे, फिर होंगे शिवम दुबे, फिर मोइन अली, रविंद्र जडेजा, MS Dhoni, Shardul Thakur, Deepak Chahar, उसके बाद तीक्षणा। ये होगी प्लेइंग 11 चेन्नई सुपर किंग्स की। इंपैक्ट प्लेयर के तौर पे बॉलिंग करते वक्त मुकेश चौधरी का इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। अगर हम बात करें आरसीबी की playing 11, तो आरसीबी की जो मतलब बेंगलोर की जो playing 11 है वो ये होगी कि लेकिन अब हाँ, फैफ डु प्लेसिस और विराट कोहली आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे, फिर आएंगे कैमरन ग्रीन, हो सकता है रजत पाटीदार आपको 3 नंबर पर खेलते हुए दिखे, जो भी आज पता चल जाएगा। उसके बाद ग्लेन मैक्सवेल है, महिपाल लोमरोर है, दिनेश कार्तिक, मयंक दागर, करण शर्मा और रीस टोपली है, अल्जारी जोसेफ में से कोई ये खेलेगा। फिर मोहम्मद सिराज है और इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे आपको खेलते हुए दिख सकते हैं आकाशदीप। ये होगी भाई साहब playing 11 रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की। अब हम बात करते हैं पिच के बारे में, लेकिन बहुत ताबड़तोड़ एक चीज़ आपको लोगों को मैं बताने वाला हूँ। इस आईपीएल में आप फैंटेसी में तो पैसा कमाओगे, मगर साथ में ओपिनियन ट्रेडिंग ऐप से बहुत प्रॉफिट बनाने वाले हो। जो भी प्रेडिक्शन मैं अपनी हर वीडियो में देता हूं, उन प्रेडिक्शन का यूज करके आप ताबड़तोड़ पैसा कमा सकते हो प्रोबो पर। जी हाँ, प्रोबो क्या, प्रोबो इंडिया का पहला और सबसे बड़ा ओपिनियन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, जहां पर आप इस आईपीएल में चल रहे सवालों के जवाब देके, हाँ या ना में जवाब देके आप पैसे बना सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, आज के मैच में चेन्नई सुपर किंग्स मैच जीतेगी या नहीं जीतेगी, मुझे लग रहा है कि जीतेगी, तो मैं इसमें यस करूंगा। एक सवाल और है, अल्जारी जोसेफ आपको playing 11 में दिखेगा या नहीं, तो मैं इसमें नो करूंगा। बाकी शार्दुल ठाकुर आपको playing 11 में दिखेगा नहीं दिखेगा, मुझे लग रहा है दिखेगा, तो मैं इसमें यस करूंगा। है ना सिंपल भाई, बहुत सिंपल। अपनी क्रिकेट नॉलेज, अपनी स्किल का यूज करो, यहाँ पर प्रेडिक्शन करो, हाँ या ना में चल रहे सवालों के जवाब दो, मैच से पहले भी, मैच के दौरान भी, और पैसे बनाओ, ठीक है। और कुछ मैं आपको प्लेयर्स के प्रेडिक्शन दूंगा अपने आपकी वीडियो में, वो भी मैं आपको बताऊंगा वो उन प्रेडिक्शन का फायदा कैसे बना सकते हो प्रोबो पर। तो जाओ जाके प्रोबो का ऐप डाउनलोड करो, प्रोबो का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दे दिया है, और मेरे लिंक से जाओगे तो आपको 50 से 100 रुपये का आपको welcome bonus मिलेगा, और पूरा बोनस आप 100% फ्री में यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो जाके प्रोबो का ऐप डाउनलोड कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में, कमेंट बॉक्स में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं भाई साहब पिच के बारे में। देखो पिच की, देखो वेन्यू है एम चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई, चेन्नई चेपॉक की विकेट है। एवरेज स्कोर 158 का है, बैटिंग के लिए डिसेंट विकेट है, बॉलिंग के लिए न्यूट्रल है, ठीक है। पिछले अगर 5 अगर हम आईपीएल के मैचेस यहाँ पर देखें तो पेसर्स को मिले 46 विकेट, स्पिनर्स को मिले 20, और यहाँ पर डिफेंड का थोड़ा बायस है, जो टीम डिफेंड करती है वो ज़्यादा जीतती है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो बैटिंग फर्स्ट करते हुए यहाँ पर 46 मैचेस जीती है टीम, और बैटिंग सेकंड करते हुए सिर्फ 30 मैच जीती है। और इस मैच में 170 रन के ऊपर आप उम्मीद कर सकते हो कि बन जाएंगे आराम से, क्योंकि पहला मैच है और फ्रेश विकेट होगा। यूजुअली जो यहाँ की जो मतलब पिच होती है वो स्लो होती है, मगर हाल ही में जितने मैचेस यहाँ पर हुए हैं बैटिंग के लिए अच्छी विकेट आपको देखने को मिली है। हाँ, एक बात है कि भाई सेकंड इनिंग में पिच थोड़ा स्लो हो जाएगी, ठीक है। ओवरऑल न्यूट्रल विकेट है, तीनों डिपार्टमेंट के लिए हेल्प है, ठीक है। अगर हम बात करें हेड टू हेड के बारे में तो दोनों टीम चेन्नई और बैंगलोर के बीच में 32 मैच खेले गए और 32 में 10 मैच जीती है आरसीबी और 21 मैच जीती है चेन्नई, और एक मैच मतलब रहा है नो रिजल्ट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं भाई साहब वो स्टैट्स की बात करते हैं जो आपके काम के हैं। फालतू स्टैट्स देखिए मैं आपको समय नहीं बर्बाद करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आज अपनी वीडियो का पहला गिव अवे का सवाल पूछता हूं। तो भाइयों आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा which player will get MOM award, यानी man of the match award इस मैच में किसको मिलेगा। उस प्लेयर का नाम गेस करो, तुक्का मारो। अगर आपका जवाब सही रहा तो आप जीतेंगे 10,000 रुपये, ठीक है। ये हमारा पहला सवाल है। दो सवाल आपसे आगे और पूछूंगा, तीनों सवालों का जवाब आपको कमेंट करके आंसर करना है। और भाइयों याद रखना कि जो स्पेलिंग मैंने playing 11 में लिखी है प्लेयर की, वही स्पेलिंग आपको लिखनी है, ठीक है। तभी यानी कि स्पेलिंग गलत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो और वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी, वो कर दो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सवाल आपको बाकी सवाल आपको आगे दिख जाएंगे। हाँ, तो की स्टैट्स की अगर हम बात करें, पहला अजिंक्य रहाणे का जो एवरेज है इस ग्राउंड पे वो सिर्फ 15 रन का है, ठीक है। और हाल ही में जो इसका फॉर्म रहा है अच्छा नहीं रहा है, ठीक है। उसके बाद दूसरा शिवम दुबे पुराना आरसीबी का प्लेयर है, ठीक है, और इसकी एवरेज आरसीबी के सामने 97 की है और 193 रन है पिछले 3 मैचेस में इनके सामने, और 183 का स्ट्राइक रेट है। 183 बहुत अच्छा लगता है वर्ड, ठीक है, 183 का स्ट्राइक रेट है। तो भाई शिवम दुबे बैटिंग फर्स्ट करते हुए आपके लिए मस्ट पिक होने वाले हैं। तीक्षणा ने 3 मैच में 8 विकेट लिए हैं आरसीबी के सामने, मगर इस ग्राउंड पर 7 मैच में सिर्फ 3 विकेट हैं, ठीक है। उसके बाद आईपीएल में रजत पाटीदार का जो एवरेज है वो 54 का है पहले बैटिंग करते हुए, और सेकेंड इनिंग में बैटिंग करते हुए एवरेज जो है वो सिर्फ 20 का है। तो सेकेंड इनिंग में रजत पाटीदार थोड़े रिस्की पिक होंगे। मैक्सवेल का रिकॉर्ड इस ग्राउंड पर बहुत अच्छा है, 3 मैच में 176 रन है और स्ट्राइक रेट भी 150 की है, तो बहुत बढ़िया रिकॉर्ड है इस ग्राउंड पर मैक्सवेल का। करण शर्मा ने 6 मैच में 3 विकेट लिए हैं चेन्नई के सामने, ये चीज़ याद रखना। और इस ग्राउंड पर 2 मैच खेले हैं, दोनों मैच में विकेटलेस रहा है, एक भी विकेट नहीं लिए हैं। फिर आते हैं मोहम्मद सिराज की बात करें। मोहम्मद सिराज का रिकॉर्ड भाई साहब चेन्नई के सामने बहुत ही गंदा है, 2 विकेट लिए हैं सिर्फ 9 मैच में, सिर्फ 2 विकेट मिले हैं, इतना याद रखना। तो चेन्नई के सामने रिकॉर्ड सिराज का खराब है। आठवां जो मेरा की स्टैट है वो ये है, पॉइंट है कि Virat Kohli, Faf du Plessis, Ruturaj Gaikwad तीनों टेक्निकली अच्छे प्लेयर हैं, तीनों टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं, तीनों ओपनर हैं। इन तीनों का जो रिकॉर्ड है हेड टू हेड और वेन्यू दोनों, अगर दोनों ग्राउंड पे और आमने सामने भी देखें तो वो 30 से 35 के बीच में है, एवरेज वन डिसेंट सा एवरेज है। तो वैसे भी तीनों आपके लिए मस्ट पिक होंगे, स्मॉल लीग के लिए सेफ पिक है, तो लेना ही है। बाकी आखिरी जो मेरा की स्टैट है वो ये है कि चेपॉक में चेन्नई की टीम ने 8 में से 7 मैच जीते हैं आरसीबी के सामने, तो चेन्नई में चेन्नई को हराना आरसीबी के लिए आसान नहीं होगा, ठीक है। ये हो गई भाई बात की स्टैट्स की। अब बात करते हैं मैचअप्स की, कौन से दो मतलब खिलाड़ियों के बीच में आमना सामना होने वाला है बहुत तगड़ा। लेकिन उससे पहले मैं आज के अपने आज इस मैच में जो हमारा प्राइवेट कॉन्टेस्ट कोड है उसका कोड मैं लीक कर देता हूं, ताकि आप लोग 1 लाख रुपए का फ्री कॉन्टेस्ट खेल सकें और लाख रुपए आप जीत सकें एकदम फ्री, ठीक है। तो करना क्या है आपको भाई, देखो Vision11 का ऐप ओपन करो, जहां पर मैं आपको ये सर्कल है वहां पर आप क्लिक करो, टीम बनाओ अपनी, और यहाँ पर ऊपर प्राइवेट कॉन्टेस्ट का ऑप्शन आता है, यहाँ पर क्लिक करो। यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको कोड डालना है RCBN, RCBIN, RCBN, ये कोड जब आप डालोगे तो आपको एक कॉन्टेस्ट में फ्री एंट्री मिलेगी। 1 लाख रुपए का कॉन्टेस्ट है, फ्री में जाके छाप लो पैसा। और ये कॉन्टेस्ट सिर्फ अपने यूट्यूब के लिए है, तो कॉम्पिटिशन कम होगा। तुक्का मारो, ट्राई टीम बनाओ, कुछ भी रिस्क लो, फ्री तो है, हर मैच में आपको फ्री कॉन्टेस्ट मिलेगा हमारे वीडियो में, तो जाके प्राइवेट कॉन्टेस्ट खेल लो, ठीक है। और जिनके पास Vision11 का लिंक नहीं, Vision11 का लिंक मैंने आपको दे दिया है डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में, और मेरा Refer Code अनुराग जरूर यूज़ करना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं की मैचअप्स की। देखो ग्लेन मैक्सवेल और रविंद्र जडेजा का जो आमना सामना होगा बहुत खतरनाक होगा। मैक्सवेल ने 65 बॉल में 93 रन तो मारे हैं रविंद्र जडेजा को, लेकिन 7 बार अपना विकेट भी दिया है, यानी हर 9वीं बॉल पे अपना विकेट देते हैं जडेजा को। बाकी मैक्सवेल ने 36 बॉल में 70 रन बनाए हैं तीक्षणा के सामने, लेकिन 3 बार 36 बॉल में विकेट भी दिया है, यानी हर 12वीं बॉल पे विकेट देते हैं। विराट कोहली और मोइन अली का देखो 18 बॉल में 26 रन तो बनाए विराट कोहली ने, लेकिन 2 बार अपना विकेट भी दिया है मोइन अली को, और एक ऑफ स्पिनर को विकेट देना मतलब अच्छी बात नहीं है। फैफ डु प्लेसिस का और मोइन अली का रिकॉर्ड अगर आप देखोगे तो भाई 31 बॉल में सिर्फ 34 रन मारे हैं और 3 बार विकेट दिया है। तो मोइन अली भाई साहब ये दोनों राइट हैंडर्स के लिए काफ़ी खतरनाक साबित हो सकते हैं। अजिंक्य रहाणे ने मोहम्मद सिराज की 21 बॉल में सिर्फ 8 रन बनाए, समझ रहे हो, और एक बार विकेट भी दिया है, तो ये भी काफ़ी तगड़ा मैचअप होने वाला है। मोइन अली और ग्लेन मैक्सवेल अगर हम देखें तो भाई साहब 26 बॉल में सिर्फ 20 रन मारे हैं मोइन अली ने मैक्सवेल की बॉल पे, और 2 बार अपना विकेट भी दिया है। तो ये जो 6 मैचअप्स मैंने आपको दिए हैं ये इस मैच में बहुत तगड़े होने वाले हैं, ठीक है। अब बात करते हैं फैंटेसी क्रिकेट टिप्स की। कौन से प्लेयर को अपनी टीम में कब रखना है, कौन कब रिस्की है, कौन कब सेफ है, कौन कब ट्रम्प प्लेयर साबित हो सकता है, सबके बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं अपने गिव अवे का दूसरा सवाल पूछता हूँ। भाई गिव अवे का जो हमारा दूसरा सवाल है इस वीडियो का वो ये है कि इस मैच में सबसे ज़्यादा डॉट बॉल कौन सा बॉलर फेंकेगा, उस बॉलर का नाम आपको गेस करना है और तुक्का मार के उसका नाम कमेंट बॉक्स में लिखना है। अगर आपके तीनों सवालों के जवाब वीडियो में सही हो गए तो आप जीतेंगे 10,000 रुपये और 10 विनर होंगे, ठीक है। तो भाई क्या देर कर रहे हो, जाके तुक्का मारो और कमेंट में उस प्लेयर का नाम लिखो। बस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी, वो जरूर कर देना, ठीक है। डन, आगे बढ़ते हैं। तो फैंटेसी क्रिकेट टिप्स की अगर हम बात करें भाई, विकेट कीपिंग सेक्शन में सेफ ऑप्शन कोई भी नहीं है। जो भी टीम पहले बैटिंग करे उसका विकेट कीपर ले लेना, चाहे वो दिनेश कार्तिक हो चाहे महेंद्र सिंह धोनी हो, ठीक है। बाकी अगर हम बात करें बैटिंग सेक्शन में तो फैफ यानी फैफ डु प्लेसिस और विराट कोहली मस्ट पिक है, स्मॉल लीग में लेना ही है, तो भाई वो चीज़। बाकी फैफ डु प्लेसिस का रिकॉर्ड जो है बैटिंग फर्स्ट करते हुए अच्छा है, और विराट कोहली तो भाई चेजिंग मास्टर है ही, तो ये चीज़ का ध्यान रखना। कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने में आपको थोड़ा कंफ्यूजन कम होगा। फिर ऋतुराज गायकवाड़ एंकर करेगा और इंपॉर्टेंट है, दोनों इनिंग में रखना ही पड़ेगा। बाकी डेरिल मिचेल भी अच्छा ऑप्शन है दोनों इनिंग में, क्योंकि चेस करते हुए बहुत अच्छी बैटिंग करता है और बैटिंग फर्स्ट करते हुए सेफ पिक है, और टॉप 4 और 4 नंबर पे बैटिंग करेगा मेरे हिसाब से, वो भी आपके लिए बढ़िया प्लेयर है।
शिवम दुबे बहुत नीचे मतलब 5 में बैटिंग करेगा तो आपके लिए बैटिंग फर्स्ट करते हुए सेफ प्लेयर होगा। और अजिंक्य रहाणे स्मॉल लीग के लिए मतलब कि रिस्की प्लेयर है क्योंकि ग्राउंड पे वो नहीं है और रिसेंट फॉर्म भी खराब है, ठीक है, वो चीज़ याद रखना। बाकी रजत पाटीदार को बैटिंग फर्स्ट करते हुए ट्राई कर सकते हो अगर 3 नंबर पर दिखा रहे हैं आरसीबी वाले तो। फिर महिपाल लोमरोर स्मॉल लीग में इसको अवॉइड कर देना। बाकी अगर हम बात करें ऑलराउंडर्स की तो मैक्सवेल और कैमरन ग्रीन तो भाई अच्छे हिटर हैं और बॉलिंग से भी एक आधे ओवर डाल सकते हैं दोनों, तो आपके लिए दोनों तरफ से पॉइंट देंगे, मस्ट पिक है स्मॉल लीग में। रचिन रविंद्र ओपन करेगा और थोड़े बहुत आपको बॉलिंग भी करते हुए दिखेगा, तो रचिन रविंद्र आपके लिए मस्ट पिक है और कैप्टन वाइस कैप्टन का भी अच्छा ऑप्शन है। बाकी रविंद्र जडेजा पूरा अपना कोटा पूरा करेगा, 4 ओवर पक्का डालेगा, तो और सामने 6-6 राइट हैंडेड बल्लेबाज हैं आरसीबी में, तो रविंद्र जडेजा आपके लिए मस्ट पिक है। बाकी मोइन अली अगर खेलता है तो बैटिंग फर्स्ट करते हुए ट्राई कर सकते हो, मैं तो कहूँगा इग्नोर कर दो अभी, एक दो मैच देखते हैं, मोइन अली का फॉर्म देखते हैं पहले। बाकी बॉलर्स की अगर बात करें, बॉलिंग सेक्शन में मोहम्मद सिराज और दीपक चाहर, ये दोनों मेन मेन बॉलर हैं दोनों टीम के, जो कि पावर प्ले और डेथ दोनों में बॉलिंग करेंगे, तो दोनों टीम में आप इनको ट्राई कर सकते हो। बाकी अल्जारी जोसेफ और रीस टोपली जो भी खेलता है आरसीबी के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा स्मॉल लीग में, ठीक है। दोनों के पास पेस अच्छी है और दोनों डेथ में बॉलिंग करते हैं, ठीक है। बाकी पिच अगर सूखी हुई और क्रैक्स हुए तो फिर तीक्षणा और करण शर्मा, इन दोनों में से जो भी सेकेंड इनिंग बॉलिंग कराए उसको ट्राई करना। और मैं बताऊं मैं अभी से कि भाई पिच ना सेकेंड इनिंग में स्लो हो जाएगी, सेकेंड इनिंग में स्पिनर को रखना ही पड़ेगा, ठीक है। अब बात करते हैं प्रभु के मैच के प्रेडिक्शंस की कि क्या मेरे मैच की prediction है इस मैच में, वो भी मैं आपको आसान तरीके से बताऊंगा ताकि आपके समझ में आए। लेकिन उससे पहले फिर से मैं आपको आज के इस मैच का प्राइवेट कॉन्टेस्ट कोड दे देता हूं, जिसका यूज़ करके आप फ्री में 1 लाख रुपए का कॉन्टेस्ट एकदम फ्री खेल सकते हो Vision11 पे। तो भाई कोड है RCBIN, यानी RCBN, ये कोड है। इस कोड का यूज़ करो, यहाँ पर पहले क्लिक करो, प्राइवेट कॉन्टेस्ट पर क्लिक करो आज वाले मैच में Vision11 app पे, और ये कोड डालो, आपको मिल जाएगा, फ्री एंट्री मिल जाएगी आपको, 1 लाख रुपए फ्री में कमा लो, ठीक है। जिनके पास Vision11 का ऐप नहीं है, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके ज्वाइन कर ले, डाउनलोड कर लेना, ओके। चलो प्रोबो के मैच prediction देखते हैं। तो भाई पहले हम अपने prediction दे रहे हैं ये सोच के कि आरसीबी की टीम पहले बैटिंग कर रही है, तो अगर आरसीबी की टीम पहले बैटिंग कर रही है तो फैफ डु प्लेसिस और मैक्सवेल का बल्ला पक्का चलने वाला है, और उनके साथ में विराट कोहली या रजत पाटीदार में से किसी एक का बल्ला चलेगा। ये मेरा पहला prediction है। और अगर फैफ डु प्लेसिस वाला मेरा prediction सही हो जाता है, अगर आरसीबी पहले बैटिंग कर रही है, तो भाई ये देखो प्रोबो पर एक सवाल है कि फैफ डु प्लेसिस 25 रन मारेगा आज के मैच में। अगर आरसीबी पहले बैटिंग करे तो इसमें यस करके कमा लेना जितना कमाना हो, ठीक है। उसके बाद कैमरन ग्रीन अगर टॉप ऑर्डर बैटिंग करता है तो वो बड़ा स्कोर कर सकता है। मैं कभी कॉन्फिडेंस नहीं हूँ क्योंकि मुझे नहीं पता किस नंबर पर बैटिंग करेगा। बाकी दीपक चहर और रविंद्र जडेजा विकेट लेंगे सीएसके की तरफ से पहले बॉलिंग करते हुए, साथ में शार्दुल ठाकुर भी विकेट ले सकता है एक दो, ठीक है। बाकी चेस करते हुए फिर अजिंक्य रहाणे और रचिन रविंद्र का बल्ला पक्का चलेगा, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। और इनके साथ में शिवम दुबे, मिचेल में से किसी एक का बल्ला चलेगा। और ऋतुराज गायकवाड़ सेकेंड इनिंग में बैटिंग करते हुए फ्लॉप होगा, ये भी मेरा prediction है।
ठीक है। और देखो ऋतुराज गायकवाड़ का भी एक सवाल है कि ऋतुराज गायकवाड़ 25 रन मारेगा आज मैच में, अगर चेस कर रही है चेन्नई तो मेरे प्रेडिक्शन के हिसाब से इसमें नो कर देना प्रोबो पे, कमा लेना जितना कमाना हो, ठीक है। तो वो चीज़। करण शर्मा की बात करें, करण शर्मा इस मैच में विकेट लेगा सिराज के साथ में सेकंड इनिंग। सिराज का कंफर्म नहीं, मगर सेकंड इनिंग में करण शर्मा पक्का विकेट लेगा, ये मेरा प्रेडिक्शन है। तो ये मेरे 5 prediction हो गए कि अगर आरसीबी की टीम पहले बैटिंग कर रही है। अब देखते हैं अगर चेन्नई की टीम पहले बैटिंग कर रही है तो मेरे क्या मतलब prediction है। तो अगर चेन्नई की टीम अगर पहले बैटिंग कर रही है तो भाई ऋतुराज गायकवाड़ और अजिंक्य रहाणे ये दोनों का बल्ला चलेगा, ठीक है। और देखो रहाणे का रिकॉर्ड खराब, मगर मेरे prediction के हिसाब से रहाणे अच्छा प्लेयर है तो मैं दे रहा हूँ। तो ऋतुराज गायकवाड़ और अजिंक्य रहाणे का बल्ला जो है चलेगा, ये मेरा prediction है पहले बैटिंग करते हुए। और इनके साथ में मिचेल या शिवम दुबे भी में से कोई एक प्लेयर साथ देगा, वो भी अच्छा स्कोर करेगा। बाकी आरसीबी की तरफ से पहले बॉलिंग करते हुए मोहम्मद सिराज और आकाशदीप विकेट लेंगे, ठीक है। साथ में करण शर्मा फर्स्ट इनिंग में भी विकेट ले सकता है क्योंकि वो है, वो prediction है तो है, बात खत्म, ठीक है। और ये अगर मोहम्मद सिराज वाला prediction मेरा सही हुआ, अगर आरसीबी पहले बॉलिंग करा रही तो मोहम्मद सिराज 2 विकेट लेगा या नहीं लेगा, ये सवाल चल रहा है प्रभु पे, इसमें भी यस करके कमा लेना, ठीक है। हेल्प कर रहा हूँ मैं आपकी, कमा लेना। बाकी चेस करते हुए विराट कोहली और मैक्सवेल रन बनाएंगे, और साथ में ये कैमरन ग्रीन या फिर फैफ डुप्लेसिस में से कोई एक साथ देगा विराट कोहली का और मैक्सवेल का, ठीक है। और विराट कोहली का भी सवाल चल रहा है कि भाई 25 रन मारेगा विराट कोहली या नहीं, तो अगर आरसीबी चेस करे तो विराट कोहली के ऊपर यस कर देना इस वाले सवाल पे, ठीक है। और बाकी रविंद्र जडेजा और दीपक चहर ये दोनों गेंदबाज विकेट लेंगे चेन्नई के लिए बॉलिंग सेकंड करते हुए। तो भाई साहब ये मेरे हो गए prediction, दोनों तरफ से मैंने आपको बता दिया ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। अब रिजल्ट, मैच कौन जीतेगा, मुझे लग रहा है ये मैच तो भाई चेन्नई जीतेगी, मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है ये मैच चेन्नई जीतेगी। और बाकी देखते हैं क्या होता है, ठीक है। चलो अब देखते हैं भाई मेरी टीम क्या है, तो हम पे अपनी टीम भी डिस्कस कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले मैं अपने गिव अवे का, मेरी टीम जरूर देखना, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं अपने गिव अवे का आखिरी सवाल पूछता हूँ। भाई हमारा जो गिव अवे का आखिरी सवाल है इस वीडियो का वो ये है कि कौन सा खिलाड़ी सबसे ज़्यादा चौके मारेगा इस मैच में, उस खिलाड़ी का आपको नाम गेस करना है और तुक्का मारना है, कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो टोटल मैंने आपसे 3 सवाल पूछे हैं वीडियो में, तीनों सवालों के जवाब आप कमेंट करके आंसर कर दो। अगर आपके prediction सही हो गए तीनों तो आप भाई जीत जाएंगे 10,000 रुपये, 10 मिनट टोटल होंगे इस वीडियो में, ठीक है। और आपका नाम कल की वीडियो में आ जाएगा और आपसे एड्रेस वगैरह, पेमेंट एड्रेस हम ले लेंगे कहाँ पर पेमेंट करना है। और एक चीज़ याद रखना भाइयों कि भाई वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है, वो जरूर कर देना, ठीक है। चलो हाँ, तो देखते हैं अपनी Fantasy Team देखते हैं। तो अभी के लिए जो मैंने टीम बनाई है वो भाई टीम आपके स्क्रीन के सामने है। आरसीबी की टीम पहले बैटिंग कर रही है ये सोच के मैंने टीम बनाई है, चेन्नई की टीम पहले बॉलिंग कर रही है ये सोच के भी मैंने टीम बनाई है। बाकी टॉस के बाद और जो मुझे रिस्क लेना है मैंने रिस्क भी ले लिया है। तो टॉस के बाद लेकिन मेरी टीम में कोई ना कोई तो चेंज होगा ही। तो टॉस के बाद जिस टीम से मैं लाखों रुपए इन्वेस्टमेंट करूंगा, सेम टीम मैं आपको फ्री में दे दूंगा टेलीग्राम पर। सभी लोग जाओ टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन करो। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने दे दिया डिस्क्रिप्शन में, कमेंट बॉक्स में। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और शेयर भी करना भाई यार दोस्तों के साथ, बोल देना अनुराग भाई आगे फॉर्म में, ठीक है। बाकी भाई फैंटेसी खेलना तो Vision11 पर ही खेलना, वहाँ पर आपको उससे कमीशन बहुत कम लिया जाता है। आप कंपेयर करना, वहाँ पर एंट्री फीस बहुत कम आपको देनी है, बहुत ज़्यादा आपको प्रॉफिट होगा। बाकी प्लेटफॉर्म आपको लूटते हैं, बर्बाद करते हैं। और जो लोग फैंटेसी से हटके थोड़ा करना चाहते हैं वो लोग Probo के ऐप जरूर डाउनलोड। मैंने आपको कई तरीके बताए, कई सवालों में मैंने आपको prediction भी दिए, तो उनका इस्तेमाल करके आप Probo पे पैसा कमा सकते हो। जाके Probo का भी ऐप डाउनलोड करना, Probo का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कमेंट बॉक्स में है। और हाँ, प्राइवेट कॉन्टेस्ट का जो भाई हमारा कोड है वो भाई फिर से बता रहा हूँ, RCBN है। आज की इस वाले मैच में प्राइवेट कॉन्टेस्ट का कोड डालो RCBN और 1 लाख रुपए का फ्री गिव अवे कॉन्टेस्ट में एंट्री मारो और फ्री में जीतो 1 लाख रुपए। तो उम्मीद करता हूँ भाइयों IPL की पहली वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ भाइयों प्यार दो बेशुमार, लाइक कमेंट से भर दो वीडियो, शेयर करो वीडियो को यार दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं कल एक नई वीडियो में। कल दो मैच हैं, दोनों मैच की आपको वीडियो देखने को मिलेगी। और मिलते हैं शाम को 6:30 बजे लाइव हमारे चैनल पे। कुछ धमाल होने वाला है, उस धमाल के लिए तैयार रहो, बहुत मज़ा आएगा आपको देखने में, मज़ा आ जाएगा। और हाँ भाई एक और चीज़ कि मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में Whatsapp Channel और इंस्टाग्राम के ब्रॉडकास्ट चैनल का भी लिंक दिया है। हम ग्रैंड लीग की टीम आपको इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप के ब्रॉडकास्ट चैनल पर देंगे, तो प्लीज़ दोनों चैनल ज्वाइन करना। आज तो इंस्टाग्राम पर आएगी, कभी कभी व्हाट्सएप पर आएगी, तो दोनों जगह पे हमारे चैनल को ज्वाइन कर लेना। उसके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया, ठीक है। तो चलो भाई मिलते हैं फिर कल एक नई वीडियो में। Bye bye, love you, thank you so much पूरा वीडियो देखने के लिए। Bye bye, love you, all the best.